आज के इस video में मैं आपको बताऊंगा कि photoshop पर इस तरह का एक सिंपल Border कैसे बनाएं। तो दोस्तों, मैं हूं गुफरान टाइपिस्ट, आप देख रहे हैं skillknowledge। Video को शुरू करने से पहले अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लेना। तो बिना वेट किए चलिए आपको स्क्रीन पर ले चलते हैं। देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमने photoshop C S three open करके रखा है। इसके बाद देखिए, सबसे पहले आपको एक ब्लैंक पेज लेना है। तो ब्लैंक पेज इंसर्ट करने के लिए कंट्रोल प्लस एन यानी कि कंट्रोल एन को प्रेस करना है। इतना करने के बाद आप यहाँ पर देखेंगे कि न्यू का बॉक्स ओपन हो चुका है। इसके बाद दोस्तों, यहाँ पर अगर आप पेज का साइज लेना चाहते हैं तो यहाँ से अपने अकॉर्डिंग कोई भी पेज ले सकते हैं। जैसे अभी हम ये ए फोर पेज को सिलेक्ट कर लेते हैं। इसके बाद simply ओके कर देना है, जैसा कि आप देख रहे हैं। इसके बाद दोस्तों photoshop पर इधर देखिए, ये फोरग्राउंड कलर का बॉक्स है। तो अगर आपको Border दो कलर में बनाना है तो ऊपर इस बॉक्स पर क्लिक करिए। इसके बाद यहाँ से आप कोई भी कलर ले सकते हैं। जैसे अभी हम रेड पर आने के बाद simply ओके कर देते हैं। इसके बाद फिर से आपको वहीं पर आना है। तो इधर देखिए, अब नीचे वाले बॉक्स पर क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ से हम व्हाइट कलर सिलेक्ट कर लेते हैं, जैसा कि आप देख रहे हैं। इसके बाद simply ओके कर देना है। इसके बाद आपको ग्रेडियंट टूल को सिलेक्ट करना है। अगर माउस से करना है तो इस पर क्लिक कर दीजिए, अगर बगैर माउस के करना है तो केवल जी को प्रेस कर दीजिए। ओके, इतना करने के बाद अपने पेज पर इस तरह से एक लाइन खींच लीजिए। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि ये कुछ इस तरह से बढ़िया सा कलर आ चुका है। इसके बाद आपको अपने पेज को सिलेक्ट करना है। तो इसके लिए आपको रेक्टेंगुलर टूल लेना है। तो चाहे तो आप माउस से इस पर क्लिक कर दें या फिर केवल एम को प्रेस कर दें। जैसे अभी हम केवल एम को प्रेस कर देते हैं। ओके, इसके बाद अपने पेज को देखिए, इस तरह से पूरे पेज को सिलेक्ट करना है। जितना Border छोड़ना है उतना छोड़ देना है और इस तरह से सिलेक्ट कर लीजिए। इतना करने के बाद कीबोर्ड से डिलीट की प्रेस कर दीजिए। बस ये बीच में ब्लैंक हो जाएगा और पेज Border लग जाएगा। तो आज की इस video में बस इतना ही। अगली video में हम और टिप्स जानेंगे। Video अगर अच्छा लगा हो तो ज़रूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि मैं रोज़ाना बेहतरीन टिप्स लेकर आता रहता हूं। तो मिलते हैं अगली video में। Thank you.